हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से दिल से स्वागत है मेरे किचन मेन्यू एंड मी में। आज मैं आपको बनाना बताऊंगी tiffin के लिए फटाफट बनने वाली टेस्टी चटपटी हरे चने की स्वादिष्ट सब्जी, जिसे आप सिर्फ 10 मिनट में बना सकते हैं और दाल चावल के साथ या फिर रोटी पराठा प्लेन चावल के साथ भी खा सकते हैं और ब्रेड के साथ या फिर ऐसे ही चाट के जैसे भी खा सकते हैं। ये वही फ्रेश हरे चने हैं जो सर्दियों के टाइम बहुत आते हैं। इस चने को रोस्ट करके भी खाया जाता है या फिर कच्चे वेजिटेबल के साथ भेल जैसे बना के भी खा सकते हैं। इस चने से बनने वाली सब्जी के लिए भिगोने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे ही फ्रेश लाकर फटाफट से बना सकते हैं और टेस्ट तो इतना बढ़िया आएगा कि हर बार आप इसी तरह से सब्जी बनाएंगे। तो चलिए फटाफट बनाते हैं फ्रेश चने की स्वादिष्ट सब्जी। तो यहाँ मैंने 500 ग्राम छिलके के साथ चने लिए थे, जिसके छिलके उतारने के बाद तकरीबन दो कप जितने हैं। फ्रेश चने हैं इसलिए पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसके साथ ही पहले हम कौन सी चीज़ें और कितने मसाले जाएंगे वो देखते हैं। तो इस सब्जी का कलर हरा रहे इसलिए लाल मिर्च का यूज़ ना करते हुए मैंने यहाँ तीन तीखी वाली हरी मिर्च ली है। दो बड़ी चम्मच फ्रेश लहसुन के पत्तों के साथ लिया है और दो मीडियम साइज़ के प्याज को फाइन चॉप करके लिया है। साथ में ही सूखे मसाले में एक बड़ी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच Chat masala, एक छोटी चम्मच Garam masala, एक छोटी चम्मच Haldi powder, आधी छोटी चम्मच भुने जीरे का पाउडर और यहाँ नमक स्वाद अनुसार लेंगे, क्योंकि Chat masala यूज़ किया है तो वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब तड़के के लिए एक छोटी चम्मच Jeera और आधी छोटी चम्मच Hing लेंगे। ये सब्जी कुकर में बनेगी तो चार बड़े चम्मच तेल गरम कर लिया है। इस सब्जी में थोड़े और भी मसाले ऐड होंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखिए। अच्छे से तेल गरम होने के बाद Hing और Jeera ऐड करेंगे। तुरंत ही हरी मिर्च, प्याज और फ्रेश लहसुन मिला के अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक प्याज हल्के सॉफ्ट ना हो जाए। अब जो पहले नहीं बताई वो चीज़ है हरा धनिया, जो इस टाइम मिलाने से तेल में अच्छे से भुन जाने से सब्जी में बहुत बढ़िया खुशबू देगा। बाद में सारे सूखे मसाले मिलाएंगे और स्लो फ्लेम पे चलाएंगे ताकि मसाले जल न जाए। अब आएगा दूसरा Ingredients जो है टमाटर। एक मीडियम साइज़ का टमाटर लेके ऐसे मीडियम साइज़ के छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। बाद में चने मिलाएंगे और वन फोर्थ कप जितना पानी मिलाएंगे, क्योंकि हमें इसमें तीन सीटी लगानी है तो थोड़े पानी की ज़रूरत पड़ेगी। एक बार अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपके प्रेशर कुकर की सीटी में देर लगती है तो सिर्फ एक सीटी में ही ये सब्जी पक जाएगी। ढक्कन बंद करके तीन सीटी लगाएंगे। ये सब्जी आप कढ़ाई में भी बना सकते हैं, अगर जल्दी है तो कुकर इजी रहेगा। कुकर की एक्स्ट्रा एयर निकालने के बाद ढक्कन खोल के चेक करेंगे तो देखिए दिखने में कितनी अच्छी लग रही है सब्जी। मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ कि चने बराबर पके हैं कि नहीं। तो आप देखिए छूते ही गल गए हैं, इतने अच्छे से पके हैं। अब इसमें खूब सारा हरा धनिया मिलाएंगे।
ये जो सब्जी है, इसे चाट के जैसे भी खा सकते हैं। तो आधे नींबू का रस मिलाएँगे और फटाफट से मिक्स करेंगे। आपको पता है कि हमने इसमें अभी क्यों नींबू मिलाया? अगर पहले मिलाते तो चने पकने में टाइम लेते, इसलिए पकने के बाद मिलाया। ऐसे ही छोटे छोटे टिप्स मैं मेरी रेसिपीज़ में देती रहती हूँ। तो लीजिए, फटाफट से बन गई हमारी टेस्टी फ्रेश चने की स्वादिष्ट सब्जी, जिसे आप लंच बॉक्स में, tiffin में, चाट में या हाई टी में एंजॉय कर सकते हैं। तो जल्दी से इसे अपने घर पे बनाइए और मुझे कमेंट करिए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए। साथ में ही मेरी चैनल मेन्यू एंड मी को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में दिए हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी सभी नई नई रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मैं मेरी सभी रेसिपीज़ फटाफट और आसान तरीके से बन जाए इस तरह से बनाना बताती हूँ ताकि आप भी इसे जल्दी से बना सकें। मेरी ये रेसिपी पूरी देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।